सब्सक्राइब करने के बाद उसके बाद तुम्हारा नेम देख सकते हो उसमें तुम्हारा नेम आज जाएगा तो अच्छे से प्रिपारेशन लो उसका जो इंटर्व्यू का डेट दिया था जुलाइ का 9,10,11 ऐसा डेट कुछ दिया है तो मतलब अभी एक माहिना है तुम्हारे पास तो मैक्सिमाम स्टुडेंट का ये कॉमेंट आया था कि एक वी ठीक है और इस वीडियो में मैं डिसकास करूँगा कि मॉक इंटर्व्यू के बारे में मतलब आज इसर कोलकाता का कैसे मतलब इंटर्व्यू के लिए प्रिपारेशन करना है कौन-कौन से टॉपिक तुमको अच्छे से पढ़ना है पढ़ना तुमको सभी है सब सारे चप्र तो फ्रेशन ले रहा था एक था आयाटी जैम उसके बाद जैन्सीय सर में रिसर्च करने के लिए और थाट फिंग इस हाइदवाद सेंटर्वाद सेंटर्व उनिवर्सिटी तो पहले मतलब आज दर कोलकाता क्या पहले जैम का रैंक पी आ गया था और उसके साथ जैन्सीय पहले तो इसके लिए और मतलब मेरा जो मतलब प्रेफारंस फो मिल गया है मेरे खो इसले आज दर कोलकाता अन्नीट तो मेरा जो फरेंड्स ने जो जो इंटरवी होने के बाद उनको को कोस्तिन सेंट पूछा था वह मैं एक सथ करके आज एपना रहा हुं साडे डिसकस करें तो वीडियो को लाश्ट तक देखो, अच्छा लगा तो लाइक कर देना, कॉमेंट कर देना और उसके साथ चैनल को सब्सकाइब कर देना So, let's start the video तो देखो, first thing is, interview board में जाने के लिए तुमको, first thing, मैं बहुत सारा जो जो वीडियो बनाया था मैं, मेरा friends ने जो experience देया था, उसका first important point था कि interview board में जाके तुमको, calm, cool रहना पड़ेगा and positive रहना पड़ेगा, क्योंकि उहाँ पार जाके डर गया तो मतलब मर गया वहाँ पर जाके अच्छे से तुमको, मतलब, देखना होगा कि कौन सा question पूछ रहा है, बहुत easy question पूछता है भाई BSC level का जो basics question वही पूछता है तो इसके लिए क्या होगा, तुमको, तुमारा दिमाग ठीक राखना पड़ेगा, positive रहना होगा, डर मत जाना तो इंटर्विव अच्छा होगा, यह मत सोचो कि यहां पर five to six, यह फाइब to ten seats है, तो मतलब, मेरा selection नहीं होगा यह सब बखवास की बात है, तुम अच्छे से इंटर्विव दोगे तो तुमारा हो जाएगा और एक important thing, तुमारा CV अच्छा रहना होगा, मतलब जो फॉंपिलिंग के time में तुम भरेते, जैसे तुमारा jam का rank कितना था, तुम कहां से पढ़े हो, BSC कहां से किये हो, ठीक है, जो integrated PhD के लिए जा रहे, जो PhD के लिए जा रहे, MSC कहां से किये हो, IITS जे होगा, तो तुमार approach अच्छा होगा, और भी मतलब preference जादा मेरेगा, मैं यहाँ पर integrated PhD के लिए बात कर रहा हूँ, तो देख सकते हो कि यहाँ पर CV अच्छा होगा, ठीक है, second thing is, तुमारा BSC में कुछ तुमारा जो internship, जैसे summer internship किसी भी college में होता है, ठीक है, जो high-five college होता है, उसमें होता है, य नहीं होगा तो problem नहीं है, integrated PhD या फिर BSC वाला student के लिए, मतलब MSC वाला student के लिए problem हो सकता है, क्योंकि MSC में maximum जाएगा पर project होता है, तुमको project करना पड़ेगा, उसके बाद तुमको एक research field चूज करके जाना होगा, research field, okay, मतलब research field मतलब क्या है, तुम अभी BSC में हो, तु उसके बाद किसी का हो सकता है organometallics, ठीक है, organometallics हो सकता है, किसी का हो सकता है कि पूराज material, ठीक है, यह सब material chemistry related, यह organic related, किसी का हो सकता है battery related, ठीक है, तो यह सब things हो सकता है, जिसमें interest होगा, वो एक specific मतलब, तुम्हारा area चूज करके जाओ, उहाँ बार पुछेगा तो तुमको बोलना होगा कि आईजर कोलकाता में, यह मत बोलना कि आईजर कोलकाता का popularity जदा है, यहाँ पर आ जाओंगा तो मेरा status बर जाएगा, यह नहीं है, यह तुम्हारा अंदर का बाद है, यह मत बोलो, यहाँ पर जाके बोलना होगा कि यहाँ पर जो faculties है, अच्छा हो तो यह वाला जो important point यह सब बोलना होगा और एक important thing यहाँ पर कि आईजर कोलकादा जाने के पहले मतलब तुम्हारा interest है तो तुम पहले एक inquiry कर लो कि उस institute पे तुम्हारा जो यह research field जो मैं बताया तुम्हारा और भी कुछ हो सकता है उसमें research होता है कि नहीं होता है तो उसमें attend करो मतलब join करो otherwise join मत करो नहीं तो problem होगा बात में ठीक है आप जाते हैं question के बार में मतलब और एक important thing be positive positive रहना होगा ठीक है positive नहीं रहोगे तो तुम्हारा interview अच्छा नहीं होगा उसके साथ तुमको मतलब बहुत ही अच्छे से जो question देगा कि so एक साथ बहुत सारा question आ सकता मतलब इस बार online interview हो रहा है तो क्या होगा कि तुमको बहुत सारा question एक साथ पूछ सकता है तो इसके लिए धीरे से मतलब कुछ जल्द बजी में answer नहीं देना जो answer दोगे बहुत धीरे से मतलब आच्छे से practice मतलब board work करके वो answer देना होगा कुछ new question आएगा तो तुम उसके ब topic के उपर जो question पूछ रहा है उसके उपर interest दिखाना पड़ेगा तुमको ठीक है तुम interest दिखाऊगे तो teachers जो होगा पर faculties मतलब interview ले रहा है उसका भी interest तुमारे उपर आ जाएगा और तुम एक दो question का answer का उसके उपर गलत भी देगा तो कुछ problem नहीं होगा question का approach साही रख पूछा था कि TICL3 ठीक है इसका जो और गल डाग्रम मतलब इसका color कैसे होता है और एक friend को पूछा था TIH2O whole 6 3 plus ठीक है इसका जो color और spectrum के बाड़े में पूछा था मतलब तू सोच चकतो दो question एक ही है ठीक है यहाँ पर भी TI3 plus state यहाँ पर भी TI3 plus state ओके so TI3 plus मतलब 3D1 system so 3D 2D1 system मतलब इसका जो और गल डाग्रम होगा इसका जो और गल डाग्रम 2D 2D मतलब 2 में divided होगा ठीक है तो 2 में divided होगा मतलब इहाँ पर EG है यह T2G है तो इहाँ पर DG NERCY present है तो यह क्या होगा 2T2G और यहाँ पर यह electron transition होने के बाद क्या होगा यह EG हो जाएगा यह electron हिह जाएगा तो यहाँ पर 2EG होगा ठीक है तो यह transition मतलब 2T2G 2EG यह transition तुमको दिखाना परेगा कि D1 system में यह होता है यह बाला question पूछा था उसके बाद मेरा एक फ्रेंड को और एक question पूछा था कि यह 4 member ring था 5 member ring उसके साथ 4 member ring ठीक है और यहाँ पर OH यहाँ पर एक OH यह OH इधर भी दे सकता है यहाँ पर क्या दिया था H+, ठीक है तो फिर बोला था क्या होगा यह पिनाकोल पिनाकोल और यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर भी OH है यहाँ पर भी OH है तुमको यह बोलना होगा कि कौन सा OH प्रोटोनेट होगा देखो यहाँ पर प्रोटोनेट ज वांड यहां पर आ जाए गा, यहां से और दो 5-명이-ं?? जाएतार चार्ट मिवड़ण बन तो, मौट फूम्ठ भूसन पूल पीना सबतुकर अ क्या क्या हो, थी न Aunty with darkDogs दाज रिए, जो इन अवर आनिक के लिए जो इंपर्टेंट Two Player Products चपक्टर्स पर्णना है इंटर्वी के लिए उसके उपर एक वीडियो घाणाया है वीडियो का डिश्क्रिस्रिप्च्युमे आयउ'T मिल देतंगा यहांग मैं यहांग साखगा और विदे सफलीत में जाया सउ और प्रसलय तो यह सब कर सकते हो उसके साथ देखो नेफलाक्सेटिक एफेक्ट नेफलाक्सेटिक एफेक्ट मतलब जो फ्री आयोन जब रहेगा उसका जो एलेक्ट्रोन जो क्लाउड मतलब रिपाल्शन मतलब मेटल लिगान कॉम्पेक्स से ज़ाधा होता है यह बाला कोशिन पूछ सकता है उसके साथ देख सकते हैं और गल डाग्राम जो नेफलाक्सेटिक पाई बॉन्ड फिओरी वाला कोशिन मतलब जो पाई बॉन्डिंग जो इलेक्ट्रोन्स होगा वो क्या करते हैं उसका ज मतला मैक्सिमम केस में ये कुश्चेन पूछा था और 1 important question tip पूछा था की जैसे और निक से पूछा था कि stereochemistry के उपर, stereochemistry के उपर कि क्या पुछा था कि homotopic, heterotopic, heterotopic में क्या-क्या, enunciotopic और diastereotopic, enunciotopic और diastereotopic, ठीक है, enunciotopic और diastereotopic, ये बाला कौन-कौन सा proton कब होगा, मतलब कौन सा enunciotopic होगा, कौन सा diastereotopic proton होगा, ये सब पुछा था, उसके बाद एक question के उपटिकल प्योटी के ऊपर क्या कि पूछता था एक जग लीटा पाता नहीं था लेगिन पूछता था कि को मिंचा Hepa बाइए पुछता है क्वेल्न है में कोउच्ण आ है मसमां पाउंड स्रेता इस खाईज के उपर romance सब्सक्राइब बार्に पूтомराँ अवाला पूछ सकता है और ऑगंधनिक के ко...' से शिवाला कोशिन पूछता है यह बहुत ही बेसिक लेकिन कोश्षन पूछता कश्षन इसका यह साद और पूछता है 186629ग के और प्रोड़क्ट क्या का shaped जो पर दो भे श्रोफर स्वा चुट्स Hybrid और एक शी उच्वीर में उर्च सों डीकिन तो organic synthesis के उबर question पूछेगा, जैसे जेन सेसर में question पूछाता है, मैं यहाँ पर discuss कर रहा हूँ, ठीक है, यह OH, यह OH, यह OH, यह OH, ठीक है, इसका जो preparation पूछाता, तो इसका preparation क्या होगा, इसका preparation होगा, कि पहले acetaldehyde लेना होगा, ठीक है, acetaldehyde लेने के बाद इसमें क्या देन होगा कि, कुछ भी एक base ko h, यह पर nao h, और h3 o plus, ठीक है, तो first three step क्या होगा, यह एलडॉल होगा, यहाँ पर three alpha hydrogen's है, तो three step होगा, तो यह three step एलडॉल होना के बाद क्या हो जाएगा, कारबन में एक CHO यह present होगा, और यह तीनों hydrogen क्या हो जाएगा, यहाँ पर hCHO देना पड़ेगा, hCHO, तो यह CH2OH बन जाएगा, यह भी CH2OH बन जाएगा, ठीक है, और यह इस step में last step क्या होगा, क्यान निजार ठीक है, तो फास्ट three step एलडॉल, उसके बाद last step क्यान जारो, तो यह इसका जो preparation, यह important था, इसका जो preparation का जो name रियाक्षन था, का tolerance रियाक्षन बोलता है इसको, ठीक है, tolerance रियाक्षन, उसके साथ सारे जो rearrangement हो देखके जाना, जैसे फैबोर्स की rearrangement, उसके साथ smid rearrangement, उसके साथ, backman rearrangement, यह सब जो important things यह देखके जाना होगा एक बार तुमको, ठीक है, उसका reagent कैसे use होता है, कब मतला इसका migratory aptitude कौन जादा होगा, बेंजील, बेंजीलीक acid बाला जो rearrangement, ओ भी देखके जाना, और एक important thing कि और भी जो question पूछा था, जैसे pericyclic के उपर question पूछ सकत उसके बाद physical में आते है, physical के inorganic में बता दिया क्या पढ़ना है, देखो, सारी chapter जो जो BSC में पढ़े, उसका basics परके जाना, और इसके साथ, जो question मैं यहां पर discuss कर रहा हूँ, यह देखते जाना, देखो, यहां पर और questions है, physical से, first question पूछे था, kinetics के, kinetics का rate equations, ठीक है, उसक इसके बाद order, यह बाला question पूछेगा, उसके साथ, इसका related graphs है, consecutive reaction, parallel reaction, opposing reaction, यह बाला जो है, उसके साथ chain reaction भी थोरा सा देखके जाना, ठीक है, वह अबर bottleneck principle का एक principle है, chain reaction में, वह देख लेना, एक बार, यह था important thing, उसके साथ, RNAs equation, k equal to a into e to the power minus e by rt, इसका related k versus t, k versus 1 by t, जो इसके बाद question पूछा था, phase के उपर, phase में क्या का, phase diagram पूछा था, H2O का, CO2 का, और sulfur का, ठीक है, किसको कौन question पूछ सकता है, यह देख लेना, तीनों ही देखके जाना, उसके साथ, phase का basics परके जाना, उसका जो liver rule है, वहाँ पर, liver rule, phase में, वह liver rule एक बार देखके जाना, ठ पॉलिट स्टेट में, जो जो question है, जैसे structure, ठीक है, structure जो जो है, जैसे NACL, KCL, ठीक है, CEP2, JNS, JNS के दो structure, उर्जाइट और जिंक रेन, इसका मैं वीडियो बना दिया, उसका हमारा चैनल में चेक कर सकते हो, जिंक सलफाइट का, उसके साथ, TIO2 का structure, यह भी पूछ सकते हो मतलब पूछ सकते हैं, तो यह जो structures है, यह सब करना है, ठीक है, उसके बाद देखो कि, solid में और जो जो है, packing fraction वाला, कौन-कौन सा packing fraction होगा, FCC में कितना atom present होता है, जैसे 4 होता है, body centered में 2 होता है, और simple cubic में 1 होता है, यह सब देखके एक बार जाना, मतलब कैसे calculation, सब को आता ह है, लेकिन फिर भी एक बार देख लेना, उसके बाद जो एक question पूछा था, मेरा एक friend को कि, जो isothermal process, और adiabatic process, उसका जो P versus B का जो, मतलब, उसका जो slope, ठीक है, उसका slope का जो, मतलब, steepness किसका जाधा होगा, ठीक है, तो PV equal to RT, यह होता है, एक equation, और PV to the power gamma equal to, मतलब, constant, यह ह equal to constant, यह भी equal to constant, यहाँ पाट D P by D V का जो relation, यहाँ पाट देखना होगा, कि, adiabatic में क्या होगा, gamma into minus P by V, ऐसा कुछ आएगा, गामा, आजो दारमल में आएगा, P by V, ओके, और adiabatic में आएगा, minus gamma into P by V, ठीक है, तो देखो, गामा का value, always greater than 1 होता है, ठीक है, तो क्योंकि गामा is equal to Cp by Cp, maximum case में होता है, कभी-कभी Cp less than भी होता है, Cp से, ओ भी portion देखके जाना, कब Cp, Cp equal होगा, कब Cp greater than Cp, कब Cb greater than Cp, यह सब देखना, तो stiffness adiabatic का जाधा होता है, यह वाला portion, ठीक है, तो almost जो-जो question पूछा था, मैं discuss कर दिया, तो यह वाला question देख लेना इ तो सारे chapters का basic परके जाओ, यह जो-जो मैं question discuss किया, यह वाला question देखके जाओ, तो that's all for today's video, if you get any information from this video, please hit the like button, please subscribe our channel and please share this video with your friend, thank you for watching, see you in the next video.